हेलो दोस्तों, मैं हूं gaurav एंड पिछले वीडियो के अंदर अपन ने अपना ये जो प्रोजेक्ट था इसको स्ट्रक्चर किया था अच्छे से। लाइक हर एक फाइल के अंदर फॉर एग्जांपल जैसे ये की पेयर वाली फाइल है तो इसमें केवल की पेयर से रिलेटेड कोड था। ये सिक्योरिटी ग्रुप वाली फाइल है तो इसमें केवल सिक्योरिटी ग्रुप से रिलेटेड कोड था, राइट। टी एफ वॉर के अंदर अपन ने केवल और केवल वेरिएबल्स डाले थे, राइट। अब यहाँ पे मुझे पहले एक चीज़ बतानी है, then अपन अपने आगे के टास्क पे आते हैं। तो मुझे पहले आपको क्या चीज़ बतानी है, आप यहाँ पे ये देखो वेरिएबल्स के अंदर total one two three four and five, right, पांच वेरिएबल्स हैं और यहाँ पे मैंने तीन वेरिएबल डिफाइन कर रखे हैं, राइट। बाकी के जो दो वेरिएबल्स थे, कौन से variables, access key and secret key, वो मैंने टी एफ वॉर फाइल के अंदर नहीं डाल रखे। ये मैंने यहाँ पे क्यों नहीं डाले, सपोज इन फ्यूचर मेरे को अगर टी एफ वॉर फाइल को भी कमिट करना रहा गिट पे, तो वहाँ पे मेरे वेरिएबल, मेरे जो क्रेडेंशियल है वो वहाँ पे चले जाएंगे, राइट। तो अब आप पूछोगे कि यार अगर तूने ये यहाँ पे नहीं डाले तो इनको डिफाइन कहाँ किया गया है, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट अपन पहले पढ़ चुके हैं, राइट। कहाँ पढ़ चुके हैं, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स, राइट। तो मैंने ये एक्सेस की और सीक्रेट की वाले दोनों के दोनों वेरिएबल्स को कहाँ डिफाइन कर रखा है, यहाँ पे। ये दिख रहा है आपको E N V grep hyphen I access underscore key. तो ई एन वी कमांड क्या करती है, सिंपली आपके सारे के सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स प्रिंट करवा देती है एंड मैं उनके अंदर फाइंड कर रहा हूँ एक्सेस की को। तो आप देखो यहाँ पे मैंने इसको डिफाइन कर रखा है, राइट। ये कॉन्सेप्ट अपन पहले पढ़ चुके हैं। अगर आप इस चीज़ को भूल चुके हो तो आप प्लीज़ बैक में जाना, ये वीडियो वापस देखना कि read variable from from environment variables, right, इस नाम से हेडिंग होगी मेरे हिसाब से उस वीडियो की, तो आप वो देख लेना, ठीक है। अब अपन अपने अगले टास्क पे आते हैं। अपना अगला टास्क क्या था, अपना अगला टास्क ये था कि अपन जो भी इंस्टेंस क्रिएट करेंगे उस इंस्टेंस के अंदर एनजिनिक्स इंस्टॉल हो जाना चाहिए और एनजिनिक्स इंस्टॉल हो जाने के बाद में उसके अंदर इस फाइल के अंदर है gaurav करके ये कंटेंट चला जाना चाहिए। तो ये चीज़ अपन कैसे अचीव कर सकते हैं, राइट। तो ये कौन, ये जो टास्क है ये अपने को करना है, बट उससे पहले मैं छोटा सा एक और टेराफॉर्म का कॉन्सेप्ट यहाँ पे उठाऊंगा, क्योंकि वो जो कॉन्सेप्ट है वो आपको आगे यूज आने वाला है, ठीक है। तो टेराफॉर्म में एक कमांड होती है, मैं आपको एग्जाम्पल करके, एग्जाम्पल की हेल्प से बता देता हूँ। तो इंस्टेंस के अंदर चलते हैं और ये इंस्टेंस क्रिएट होने का पूरा का पूरा कोड मैं कमेंट कर दिया मैंने, एंड की पेयर का कोड भी मैंने कमेंट कर दिया, ठीक है। और अभी ये जो सिक्योरिटी ग्रुप वाला है केवल केवल अपने पास ये कोड है, ठीक है। अभी आप देखो यहाँ पे, और सिंपली ये जो सिक्योरिटी ग्रुप वाला जो कोड है ये क्या कर रहा है अभी के केस में, ये ये पांच पोर्ट ओपन कर रहा है, ठीक है। तो अपन पहले ये इंफ्रा क्रिएट करते हैं टेराफॉर्म प्लान कमांड से, एंड उसके बाद में मैं उस कॉन्सेप्ट पे आता हूँ, टेराफॉर्म टेंट करके उस कॉन्सेप्ट का नाम है कि वो है क्या चीज़। तो टेराफॉर्म अप्लाई ऑटो अप्रूव, ठीक है, ओके। तो मैं गलत डायरेक्टरी में हूँ, C D YouTube course A W S first instance. चलो terraform apply auto approve, okay. And यहाँ पे जो प्लगइन था वो इंस्टॉल नहीं है, मैंने वो क्लीन अप कर दिया था। तो टेराफॉर्म इनिट, राइट।
चलो, तो अपन ने अपना जो प्लगइन था वो इंस्टॉल कर लिया है। अभी मैं टेराफॉर्म अप्लाई कमांड चलाता हूँ, ठीक है। तो जो टेराफॉर्म अप्लाई कमांड है सिंपली ये केवल एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट करेगी, क्योंकि बाकी का सारा कोड अपन ने यहाँ पे देखो ये भी कमेंट कर रखा है और ये भी कमेंट कर रखा है, इंस्टेंस क्रिएट वाला भी, ठीक है। तो देखो यहाँ, ये यहाँ पे, यहाँ पे सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट हो रहा है। अपन ए डब्ल्यू एस पे चलते हैं अपने, एंड यहाँ पे सिक्योरिटी ग्रुप पे चलते हैं। ये सिक्योरिटी ग्रुप रहा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो क्रिएट हो चुका है। बस अपन अब ए डब्ल्यू एस पे देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखो अलाउ टी एल एस करके ये सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट हुआ है, जिसके अंदर पाँच एंट्री है। एंड अभी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा, ध्यान रखना, ये जो सिक्योरिटी ग्रुप है इसका आईडी क्या है, इसका आईडी है फाइव ई सेवन फोर। ये कागज़ पे लिख लेना आप कहीं भी आपके आसपास, ये याद रखना फाइव ई सेवन फोर है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं ये जो variables dot T F var file है इसके अंदर मैं एक पोर्ट और ऐड कर देता हूँ, ठीक है। सपोज मैं पोर्ट ऐड कर देता हूँ, one zero eight zero port number है, ठीक है। मैंने ये एक पोर्ट है जिसको मैं ओपन करने वाला हूँ, कंट्रोल एस। तो अब देखो, अब जब मैं टेराफॉर्म अप्लाई कमांड चलाऊंगा तो क्या होगा, ये सिक्योरिटी ग्रुप डिलीट होगा और नया क्रिएट होगा, ऐसा होगा, या फिर इसी सिक्योरिटी ग्रुप को अपडेट कर देगा, राइट। या तो ये सिक्योरिटी ग्रुप डिलीट होके वापस रिक्रिएट हो, या फिर इसी सिक्योरिटी ग्रुप को वो अपडेट कर दे, ठीक है। तो अपन टेराफॉर्म प्लान चला के देख लेते हैं कि क्या करेगा, ठीक है। तो आप देखो इसने यहाँ पे, यहाँ पे ये जो साइन है इसका मतलब सिंपली ये होता है कि भाई वो आपका जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी ग्रुप है ना, ये उसी को अपडेट करेगा। चलिए अभी आप देखो यहाँ पे आपको याद ही है फाइव ई सेवन फोर करते हैं, चलो इसको टेराफॉर्म अप्लाई करते हैं। आप ये देखो उसने जीरो ऐड, मतलब कोई भी नया कुछ भी ऐड नहीं हुआ, एक जो एग्जिस्टिंग था उसी के अंदर इसने एक चेंज किया है और जीरो डिस्ट्रॉय, कुछ भी उसने डिलीट नहीं किया। और अगर अभी आप यहाँ पे आके देखोगे तो फाइव ई सेवन फोर इसका आईडी था, एंड अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो यहाँ भी देखो फाइव ई सेवन फोर ही है, मतलब नया क्रिएट नहीं हुआ है, पुराने वाला ही है। और इनबाउंड एंट्री यहाँ पे पहले पाँच था, अभी छः हो गया, राइट। अब ये तो केवल एक सिक्योरिटी ग्रुप का है, एकदम सिंपल सा मैंने आपको एग्जाम्पल दे रखा है। बट होता क्या है कि कई बार आपके रिसोर्सेज ऐसे होते हैं जो डैमेज हो जाते हैं, राइट। आपको ऐसा रहता है कि भाई नेक्स्ट टाइम जब भी टेराफॉर्म प्लान कमांड चले तो ये चीज़ रिक्रिएट होनी चाहिए, ये पुरानी जो है वही अपडेट नहीं होनी चाहिए। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, अब मैं यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा नई command terraform taint. Terraform taint, उसके बाद में आपको कौन से रिसोर्स को टेंट करना है, और उससे पहले आप ये आपकी टी एफ स्टेट फाइल देखो। इस टी एफ स्टेट फाइल के अंदर अगर मैं कंट्रोल एफ कर रहा हूँ और यहाँ पे फाइंड कर रहा हूँ टेंट करके, तो यहाँ पे नो रिजल्ट फाउंड आ रहा है, ठीक है। अब अपने को टेंट किस कौन से रिसोर्स को करना है, तो अपने को करना है इस सिक्योरिटी ग्रुप को, right, A W S security group जो था, तो इसका क्या नाम है, इसका रिसोर्स टाइप क्या है, A W S security group.
इसका नाम क्या है, तो यहाँ से कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we, ठीक है, एंड एंटर। जैसे ही मैंने एंटर किया तो टेराफॉर्म क्या करेगा, आपका ये जो ये जो रिसोर्स है अलाउ टीएलएस करके, इसको मार्क कर देगा एज ए टेंटेड। अब नेक्स्ट टाइम जब भी मैं Terraform plan Terraform apply command चलाऊंगा तो क्या होगा, उसको समझ में आ जाएगा कि भाई ये जो रिसोर्स है ये टेंट रिसोर्स है या फिर ये एक डैमेज रिसोर्स है। ये अभी आप देखो, अभी यहाँ पे आप टेंट सर्च करो तो आपको ये दिख रहा है स्टेटस, ये अलाउ टीएलएस का ये टेंटेड स्टेटस आ गया, राइट। पहले ये नहीं था, अपन ने सर्च किया था तो इस फाइल में टेंट नाम से कुछ भी नहीं मिला था अपने को। तो फिर अब अब अपन क्या कर सकते हैं सिंपली, अब जब भी मैं टेराफॉर्म प्लान कमांड चलाऊंगा, राइट, अभी देखो अभी मैं मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया मेरे इंफ्रा में, मेरे कोड में देखो अभी अगर आप देखोगे सिंपली तो यहाँ पे देखो वेरिएबल डॉट टी एफ में, ये variable dot T F var में यहाँ पे ये छः के छः पोर्ट है, राइट। मैंने कोई भी नया पोर्ट ऐड भी नहीं किया। उसके बाद में भी अगर मैं टेराफॉर्म प्लान कमांड चलाऊंगा तो क्या होता है देखो, सॉरी टेराफॉर्म अप्लाई कमांड चलाऊंगा, या पहले प्लान चला के दिखा देता हूँ मैं आपको, राइट। अभी आप देखो जब आपने टेराफॉर्म प्लान कमांड चलाया तो इसने क्या किया, दिख रहा है आपको, ये दिखा रहा है माइनस प्लस, मतलब क्या कि भाई आपका ये जो सिक्योरिटी ग्रुप है पहले तो ये डिस्ट्रॉय होएगा एंड ये वापस रिक्रिएट होएगा, ठीक है, दिख रहा है आपको प्लस माइनस। चलिए टेराफॉर्म अप्लाई, तो अब सिंपली क्या होगा, आपका जो पुराना सिक्योरिटी ग्रुप था पहले डिलीट होगा और नया क्रिएट होगा। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि आपका जो रिसोर्स था आपने उसको टेंट कर दिया, राइट, उसका टेंटेड कर दिया उसका स्टेटस। इन शॉर्ट आपने टेराफॉर्म को क्या किया, आपने टेराफॉर्म को बता दिया है कि भाई मेरा ये जो रिसोर्स है ये डैमेज हो चुका है, तो नेक्स्ट टाइम जब भी टेराफॉर्म प्लान कमांड चलेगी तो मुझे ये रिक्रिएट करना है, ठीक है। तो अभी आप देखो यहाँ पे प्लान के अंदर one to add, zero to change and one to destroy, right. तो एक डिलीट हो गया और एक क्रिएट हो गया। तो अगर अभी आप यहाँ पे जाओगे तो देखो पहले आपका five E seven four I D था, राइट। जैसे ही ये क्रिएट हो जाएगा तो मैं इस पेज को रिफ्रेश करूँगा, ठीक है। अब मैं इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ, शायद वो क्रिएट हो गया होगा बैकएंड में, यस आप देख सकते हो यहाँ पे, राइट। अब मैं इसको यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ एंड अब आप देखो दिख रहा है आपको अलाउ टी एल एस एंड इसका आईडी देखो one double six three, right. तो ये होता है टेराफॉर्म टेंट। टेराफॉर्म टेंट में इन सिंपल वर्ड मैं वापस सेम चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि आप टेराफॉर्म को ऐसा बता देते हो कि भाई मेरा ये जो एक रिसोर्स था ये डैमेज हो गया, तो नेक्स्ट टाइम जब भी टेराफॉर्म अप्लाई कमांड चलेगी तो ये रिक्रिएट होगा, बस सीधा सा इतना सा लॉजिक है। अब एक चीज़ और आती है, टेराफॉर्म जो है वो कभी भी ये रिकमेंड नहीं करता है कि आप टेराफॉर्म टेंट कमांड चलाओ, राइट। आप टेराफॉर्म रिकमेंड करता है कि आप Terraform apply hyphen hyphen replace करके भी एक कमांड है।
तो टेराफॉर्म जो है वो कभी भी रिकमेंड नहीं करता है कि आप terraform taint command use करो, ठीक है। बट वो ऐसा क्यों करता है, I mean recommend क्यों नहीं करता है terraform taint command को, ये जो है इसका आंसर अपन इस सीरीज के अंदर आने वाले वीडियोस में देखेंगे। तो अभी के केस में आप चीज़ ये दिमाग में रखना केवल कि भाई terraform taint command जो है उसको टेराफॉर्म रिकमेंड नहीं करता है। क्यों नहीं करता ये अपन आगे के आने वाले वीडियोस में देखने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपको आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में अब अपन अपने इस रियल टास्क पे आ जाएंगे, ठीक है। ये जो रियल टास्क था readme dot M D वाला, this one right, ये वाला, इस पे, इस टास्क पे वापस आ जाएंगे। मेरे को बीच में terraform taint के बारे में बताना था क्योंकि आने वाले दो या तीन वीडियोस के अंदर इसका बहुत ज़्यादा यूज़ आने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।